कि नमस्कार आप देख रहे हैं एस्पियर नाई न्यूज और आपकी साथ मैं हुकरांति से आम आदमी पार्टी ने अपना वर्चस जो है वो दिल्ली के बाद पंजाब में स्थापित कर दिया अब पंजाब के बाद जैसे ही गुजरात की नगरी में पहुँचे गुजरात म भी एक भव्वे तरीके से अपना आगाज किया पहले शूने तक सिमतने वाली आम आदमी पार्टी ने लगतार अपनी तरफ से हो रहे प्रयासों को अब और जादा जोर दे दिया है और इसके बाद बड़े बड़े दावे करते हुए नजर आ रही हैं सिर्फ दावे और व भी शामिल है और वो है सर्वे रिपोर्ट जी है आपको उतादे कि गुजरात के सर्वे रिपोर्ट जो है वो आम आदमी पार्टी ने यहां पर पेश किया है और उसके बाद जो दावे वहां पर किये गए है और सीटों का खुलासा किया गया है उसे देख कर कि आप भी दं अब धीरे धीरे भाज़पा समर्टी जा रही है कहीं पर कॉंग्रेस भारी पड़ रही है तो कहीं पर आम आदमी पार्टी सूरत में जाकर के केजरिवाल ने एक बड़ा दावा किया कि वहां के 12 सीटों में से 7 सीट जो है वो उनके खेमे में हैं लेकिन आप जिस रिपोर्ट के हम बात कर रहे हैं उस सर्वे रिपोर्ट को देख करके आपको भी समझ में आएगा कि आखिरकार आम आदमी पार्टी का ग्राफ इस वक्त गुजरात में क्या हाकार मचा रहा है और बीजेपी के लिए ये सबसे बड़ी चुनोती कैसे साबित ह गुजरात में बीजेपी सिमट सकती है और आप पाटी को काफी सारे सीट मिल सकती है जो यहाँ आपको अता दे के आम आदमी पार्टी ने दावा किया है कि उसके इंटरनल सर्वे में पता चला है कि वो गुजरात विदानसवाद चुनावों में लगभग 58 सीटें जीत सकत आपके प्रदेश प्रभारी डॉक्टर संदीप पाठक ने सोमवार को गुजरात दौरे पर पहुचे थे। जीतेंगे। गुजरात के लोग हमें वोट दे रहे हैं। शहरी शेत्रों में निम्न और मध्यम वर्ग बदलाव चाहता है और वे हमें वोट देंगे। यह आज की स्थिती हैं। और मुझे उम्मीद है कि जैसे जैसे समय बीटता जाएगा और चुनाव निजदीक आते रहेंगे हमारी संख्या बढ़ेगी। उन्होंने आगे दावा किया कि राज्य में बीजोपी सरकार की राज्य खोफिया शाखा के हाल ही में किये गए सर्वेक्षन में आपको 55 सीटे दी जा रही है। इसमें पहले आपकी गुजुरात इकाई की अध्यक्ष गोपाल इटालिया ने प्रेस कॉन्फरेंस को समबोधित करते हुए कहा कि उन्हें इस खोफिया सर्वेक्षन की रिपोर्ट के बारे में सूत्रों से पता चला है और बीजेपी उनकी पाटी के पुर्वा अनमित प् किया था इस दोरान वे एक रोड़ शो सहित कुछ कारे करमों में शामिल हुए थे सुमबार को आपके राज्य प्रभारी बने पाठक ने कहा कि उनकी पाटी यहां श्रीच स्थान के लिए लड़ रही है क्योंकि लोग बीजेपी से बदलाव चाहते हैं जो पिछले 27 सिय विधान सभा में मुख्य विपक्षी दल है आम आदमी पाटी की तरफ से यहां पर नैने वादे नैने इरादे और नैने दावे के साथ में हरकम मताते हुए बीजेपी खेमे को बरबाद करने की ठानली है अब देखना ये है कि उन्हीं के संसदिये श्वेत्र उन्हीं क के गढ़ में क्या बीजेपी का हार निश्चिन्थ है क्योंकि देखे बीजेपी के लिए ये जगा जीतना बेहद ही ज़्यादा जरूरी है क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक जीत की लड़ाई नहीं है आन बान शान की भी लड़ाई नजर आ रही है अब ऐसे में एका एक अगर उनके गढ़ में किसी और पार्टी की जीत हो जाती है तो उस पार्टी में हारना सबसे बड़ा स्टिग्मा लग सकता है बीजेपी के उपर जो कि दूसरे राज्चे को काफी ज्यादा प्रभावित करेगी ऐसे में कई और सारे मसले जो हैं वो इस वक्त आमादमी पा है कि आमादमी पार्टी ने अपने कमर कसर जो है वो पूरी कर रखी है ताकि कुछ भी हो जाए जीत मिले ना मिले लेकिन वहां पर जीत के रास्ते जरूर खुल जाए इसलिए वो दावा करती हुई नजर आ रही है कि आगे आमी चुनाव में एक अच्छा प्रदर्शन करत होती है ऐसे में बहुमत का भी आखड़ा बढ़कर के जो है बीजेपी को वहां वोट प्रतीशत मिले थे ऐसे में बहुत बड़ा दवाव जो है आमादमी पार्टी के उपर है कि आखिरकार कैसे वो इस चुनावी माहुल के बीच में अपना दमखंब दिखा पाएगी और इस चुनावी माहुल के बीच में जो सरगर्मी तेज है क्या उसमें अपना जीत का पर्चम लहरा सकती है क्योंकि चारो तरफ एक चुनावी माहुल बना हुआ है लेकिन उस चुनावी माहुल से पहले एक बड़ा सवाल जो है वो यही खड़ा हो रहा है कि जहां बहुमत से भी ज्यादा बीजेपी की पकड़ है आखिरकार वहां पर शूने से शुरू होने वाले आम आदमी पार्टी इतना बड़ा दावा कैसे कर सकती और कैसे बड़ी जीत पास सकती है वो हमने आपको दिखाया आपको ये रिपोर्ट देखने के बाद क्या लगता है क्या आम आदमी पार्टी जिन सीटों पर दावा कर रही है जिस सर्वे रिपोर्ट की बात कर रही है क्या उस सर्वे रिपोर्ट में दिखाए गए अंक सच में वही दिखाए जाएंगे जब अ सब्क्राइब कर दो